कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala के आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CGPSC e-pathshala के ऑनलाइन क्लासेस के बारे में। CGPSC e-pathshala के द्वारा हर साल की तरह इस साल भी छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच शुरू किया जा रहा है, जिसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है। ये ऑनलाइन क्लासेस CGPSC e-pathshala के मोबाइल ऐप में कंडक्ट होगी। गूगल प्ले स्टोर में जाकर के आप CGPSC e-pathshala के मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। क्लासेस आपकी 1 मई 2023 से शुरू होने वाली है। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम हमारे इसी ऑनलाइन क्लास से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको देने वाले हैं कि इस ऑनलाइन क्लास में कौन-कौन से टॉपिक कवर कराए जाएंगे, क्या-क्या फैसिलिटीज आप लोगों को मिलेगी, किस प्रकार से वीडियोस आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, कितने टाइम ड्यूरेशन में ये कोर्स कंप्लीट होगा, इस ऑनलाइन कोर्स की वैलिडिटी कौन से डेट तक रहेगी, सारा इंफॉर्मेशन आज के इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। पहला चीज तो यही ध्यान रखिएगा कि जो आपका ऑनलाइन बैच बनाया जा रहा है ये छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच है, छत्तीसगढ़ जनरल स्टडी CGGS का ऑनलाइन बैच है। इसमें Indian GS, Indian general study शामिल नहीं है। केवल छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के टॉपिक कवर कराए जाएंगे। कौन कौन से टॉपिक कवर होंगे आगे हम देखेंगे। इसमें केवल छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन को टारगेट करते हुए यह बैच बनाया जा रहा है, जिसमें सीजीपीएससी प्री और व्यापम के एग्जाम को टारगेट करते हुए यह बैच बनाया जाएगा। ठीक है, जिसकी क्लासेस 1 मई 2023 से शुरू होने वाली है और रजिस्ट्रेशन इसके ओपन हो चुके हैं। ठीक, चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या आपका कवर होगा। सबसे पहले देख लीजिए कि ये जो आपका ऑनलाइन क्लास है, ये इसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, कौन-कौन सी फैसिलिटीज है, वीडियो किस प्रकार से प्रोवाइड होगा, वो सारा चीज अभी पहले डिस्कस कर लेते हैं। आगे फिर हम देखेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक कवर होगा। देखिए, ये जो आपका ऑनलाइन क्लासेस है ये CGPSC e-pathshala के मोबाइल ऐप में कंडक्ट होगा। गूगल प्ले स्टोर में जाकर के CGPSC e-pathshala अगर आप सर्च करेंगे तो वहां पर आपको हमारा ये मोबाइल ऐप मिल जाएगा। वहां से जाकर के आप CGPSC e-pathshala के मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, क्लास शुरू होगा आपके 1 मई 2023 से। 1 मई 2023 से हमारी ये ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो जाएगी। इसके रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है आपके 30 अप्रैल 2023 तक। हमने कुछ एक लिमिटेड सीट का टारगेट सेट किया हुआ है। 30 अप्रैल 2023 रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है। कोर्स कंप्लीट हो जाएगा आपके 4 महीने में। देखिए, ये जो हमारा जो ऑनलाइन बैच बनाया जा रहा है, जिसमें हम छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के जो टॉपिक को कवर करेंगे, ये लगभग 4 महीने में कंप्लीट हो जाएगा। वैसे तो ये जो कोर्स जो है ये आपके 3 से 3.5 महीने में कंप्लीट कराया जा सकता है, लेकिन हम थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लेकर के चल रहे हैं। ठीक है, 4 महीना का जो टाइम ले रहे हैं उसमें हम सारे सर्कमस्टेंसेस को ध्यान दे रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए मेरा ही कोई आपका पर्सनल इशू हो गया, या मेरा कोई हेल्थ इशू हो गया, या कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स हो गए, या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो गया, मान लीजिए कैमरा खराब हो गया, माइक खराब हो गया, ठीक है, या फिर कोई टेक्निकल ग्लिच हो गया, किसी दिन मान लीजिए वीडियो अपलोड ही नहीं हो रहा है, या आपका सर्वर स्लो है, तो ये सारे चीजों को ध्यान में रखते हुए एक 4 महीने का टारगेट सेट किया गया है। वरना बाद में आप ये ना बोलो कि सर आपने जो है 2 महीने का समय मांगा था, 4 महीने में कोर्स कंप्लीट हो रहा है।
कुछ टेक्निकल इश्यूज, मेरे प्रॉब्लम्स या कुछ भी हो सकता है। देखिए आगे आने वाले समय में क्या होगा, या मान लीजिए बीच में कोई फेस्टिवल्स ही आ गए, या सामने मान लीजिए कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहा है तो शोर शोर शराबे में जो है वीडियोस आपके हो नहीं पाते हैं। तो सारे चीजों को ध्यान में रखते हुए इसका जो आपका कोर्स का जो ड्यूरेशन है या कोर्स कंप्लीट करने का जो टारगेट सेट किया गया है वो है आपके चार महीने का। वैसे तीन से साढ़े तीन महीने में आपके कोर्स कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। कोर्स की वैलिडिटी रहेगी आपकी 29 फरवरी 2024 तक, ठीक है। अगला जो आपका 2024 लीप ईयर है, फरवरी आपके 29 का महीना है। वैसे तो आपके फरवरी के महीने में पीएससी प्री के एग्जाम कंडक्ट हो जाते हैं, तो सीजीपीएससी प्री जिस मंथ में आपका होता है उस महीने का आखिरी डेट 29 फरवरी 2024 तक इस कोर्स की वैलिडिटी रहेगी। देखिए अभी मई में आपका कोर्स, मई में जो है आपकी क्लासेस शुरू हो रही है, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त एंड तक मोस्ट प्रोबेबली आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद भी आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं कब तक? अगले साल 29 फरवरी 2024 तक आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। देखिए ये जो एक्सेस है इसमें अनलिमिटेड एक्सेस है, यानी कि आप एक लेक्चर को जितने बार चाहे उतने बार आप उस लेक्चर को देख सकते हैं। यानी कि आप जो है 29 फरवरी 2024 तक के डेट में एक लेक्चर को आप दो बार चाहे, तीन बार चाहे, चार बार चाहे, 10 बार, 15 बार, 50 बार, जितने बार चाहे आप उस लेक्चर को देख सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा 29 फरवरी 2024 के बाद एक भी दिन एक्स्ट्रा आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। इस साल भी जो आपके एडमिशन हुए थे, बच्चे लोग बोल रहे थे कि 15 दिन का वैलिडिटी बढ़ा दिया जाए, 20 दिन का वैलिडिटी बढ़ा दिया जाए, सफिशिएंट टाइम दिया जा रहा है। मई से लेकर के फरवरी तक लगभग 10 महीने का समय मिल रहा है। 4 महीने में तो कोर्स कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद भी एक्स्ट्रा 6 महीने का समय आपको दिया जाएगा। उसके बाद अगर भी कोई बोलेगा कि इसका वैलिडिटी बढ़ा दिया जाए तो वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। वो उसके लिए आप जिम्मेदार है। अगर काम चोरी करेंगे तो फिर कोर्स आप कवर नहीं कर पाएंगे, ठीक। वीडियो लेक्चर्स पर डे जो है आपको 2 वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराया जाएगा। अब देखिए ये जो वीडियो लेक्चर्स है, आ, हमारी प्लानिंग ये रहती है कि हम वीडियो लेक्चर्स को ऑनलाइन लाए, लेकिन ये जो वीडियो लेक्चर्स है अगर इसको हम ऑनलाइन लाएंगे तो इसमें बहुत सी समस्याएं आएगी। जैसे कि हमारे जैसे पिछले साल भी जो बहुत से एडमिशन हुए थे बहुत दूरस्थ अंचल क्षेत्रों से हुए थे, ग्रामीण क्षेत्रों से हुए थे। कोई आपके नारायणपुर का रहने वाला है, कोई सुकमा कोंटा का रहने वाला है, कोई बलरामपुर का रहने वाला है, कोई गरियाबंद के दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले, बहुत से आपके सेना के जो आपके जवान है जो बटालियन में रहते हैं वो भी ये कोर्स लेक्चर्स को अटेंड करते हैं, ठीक है। रिटायरमेंट के बाद उनकी प्लानिंग रहती है गवर्नमेंट जॉब करने की, ठीक है, छत्तीसगढ़ स्टेट गवर्नमेंट की जॉब करने की। तो उनके लिए क्या है, पर्टिकुलर एक टाइम पे आकर के लॉगिन करके ऑनलाइन क्लास अटेंड कर पाना पॉसिबल नहीं होता, ठीक है। अगर हम लाइव क्लासेस करेंगे तो लाइव क्लासेस के दौरान मान लीजिए मैं आपका लाइव क्लासेस ले रहा हूं और इधर से बच्चों का मैसेज आ रहा है कि हम अपने क्लासेस अटेंड नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हर जगह नेटवर्क सेम नहीं रहता। तो लेक्चर्स पढ़ाने से ज्यादा मेरा ध्यान इसी चीज में रहेगा कि उस बच्चे को और वो बच्चा लाइव क्लासेस अटेंड नहीं कर पा रहा है। इसमें क्या होगा, मैं भी डिस्ट्रैक्ट होऊंगा और क्लासेस भी स्मूथली आपकी कंडक्ट नहीं होगी।
इसीलिए जो है क्लास आपका recorded class, daily class record करके आपको अपलोड करके दिया जाएगा, ठीक है। कोर्स का जो टाइम ड्यूरेशन है, यानी कि एक कोर्स का जो लेंथ रहेगा वो 15 से 50 मिनट का रहेगा। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि जो क्लासेस लाइव हो रही है और जो रिकॉर्डेड क्लासेस है उसमें कुछ अंतर होगा। जो क्लास अगर मैं लाइव लूंगा उसका टाइम ड्यूरेशन कम से कम एक से डेढ़ घंटे का रहेगा। और ये क्लासेस लंबी इसलिए बन जाती है क्योंकि लाइव क्लासेस के दौरान बोर्ड पर मेरे को चीजें आपको लिख करके बताना पड़ता है, डिजिटल बोर्ड में चीजों को इरेज करना पड़ता है, यानी कि मिटाना भी पड़ता है, लिखने के लिए समय भी दिया जाता है लाइव क्लासेस के दौरान, तभी लेक्चर्स आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो एक्स्ट्रा जो वेस्ट ऑफ टाइम है ना, उसके कारण लेक्चर्स के लेंथ बढ़ जाते हैं, एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटे के लेक्चर्स बन जाते हैं, उतने में आप सभी के डाटा भी खत्म हो जाएंगे मोबाइल के, ठीक है, मोबाइल डाटा भी आपका खत्म हो जाएगा अगर आप लाइव लेक्चर्स भी देखेंगे तो। और जो दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र में जो आपके स्टूडेंट है वो उनका हो सकता है, देखिए पिछले बार हजार से ज्यादा स्टूडेंट ने रजिस्ट्रेशन कराया था, ठीक है, और सभी अगर एक टाइम पे लॉगिन करते हैं, लॉगिन हो जाएगा, लेकिन मान लीजिए अगर किसी एक स्टूडेंट भी अगर लॉगिन नहीं कर पा रहा है तो बार बार मैसेज करके डिस्टर्ब करेगा और उस एक स्टूडेंट के चक्कर में पूरी क्लासेस डिस्टर्ब हो जाएगी। इसीलिए हमने जो है इसे रिकॉर्डेड क्लासेस में रखा है। और क्लासेस आपकी 15 से 50 मिनट का, इसका मतलब यह नहीं है कि छोटी क्लासेस हो रही है, क्लासेस का लेंथ वही एक से डेढ़ घंटे का है, लेकिन जो बीच में जो आपका टाइम वेस्ट होता है डिजिटल बोर्ड के डाटा को इरेज करने का या लिखने के लिए समय देने का, वो सभी जो वेस्ट ऑफ टाइम है उसे हम हटा करके एडिट करके एकदम रॉ मटेरियल आपको देंगे, जिसमें कम समय में आप ज्यादा से ज्यादा तैयारी कर सके। इधर उधर की बातों को हटा करके टू the point हम पूरा कोर्स पे फोकस करेंगे, ठीक है। अब ये जो वीडियो का जो ड्यूरेशन है 15 से 50 मिनट का, मतलब देखिए कभी-कभी जो है, जैसे आगे हम देखेंगे जिला दर्शन वाला टॉपिक है, हम नारायणपुर जिला पढ़ रहे हैं या दुर्ग जिला पढ़ रहे हैं, ये जिले काफी छोटे हैं जिसे बताने के लिए ज्यादा फैक्ट नहीं रहता, मैप आधारित रहता है, तो उस समय लेक्चर्स क्या है छोटे बन जाते हैं, 15 मिनट का, 20 मिनट का। लेकिन अगर वही कोई आपका जैसे छत्तीसगढ़ की जलवायु वाला टॉपिक है, उसके लेक्चर्स एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे के रहते हैं, ठीक है। तो डिपेंड करता है लेक्चर्स के ऊपर। जनरली ये जो, जो आपके लेक्चर्स का जो टाइम ड्यूरेशन है 15 से 50 मिनट तक का रहेगा। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो कि आपके एक घंटे से ज्यादा भी जाएंगे, जैसे कि आपका छत्तीसगढ़ की जलवायु। अब पर डे हमारा टारगेट रखा गया है कि पर डे आपको दो वीडियो दिया जाएगा, लेकिन जिस रोज लेक्चर्स बड़े बनेंगे उस रोज आपको सिंगल वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। जैसे कि छत्तीसगढ़ की जलवायु वाला टॉपिक, मैं बार बार जलवायु वाला टॉपिक इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है वो टॉपिक, ठीक है। ऐसे और भी बहुत से टॉपिक है, छत्तीसगढ़ में खनिज संसाधन वाला टॉपिक हो गया, स्थलाकृति वाला टॉपिक हो गया, ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिसमें मेन फोकस करने की जरूरत है। तो जहां पर कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक आएगा उस दिन केवल आपको एक ही लेक्चर दिया जाएगा। देखिए समय पर कोर्स कंप्लीट कराना ये मेरी जवाबदारी है, लेकिन केवल कोर्स ही कंप्लीट कराना ये मेरा उद्देश्य नहीं है। चीजें सभी को साथ में लेकर के चलना है हमको, ठीक है, समझ में भी आनी चाहिए और साथ भी लेकर चलना है। मेरी कैपेसिटी इतनी है कि मैं एक दिन में 10 वीडियो रिकॉर्ड करके आप लोगों को दे सकता हूं, लेकिन उतना आप अटेंड नहीं कर पाएंगे, इसलिए थोड़ा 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 करके हम कवर करेंगे। जहां जरूरत पड़ेगी आपको दो वीडियो दूंगा, हो सकता है किसी दिन आपको तीन ही वीडियो दूं, और यह भी हो सकता है किसी रोज आपको एक वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। ये लेक्चर्स के ऊपर डिपेंड करेगा। उसके बाद आपका नोट्स सबमिट, देखिए ये जो आपका ऑनलाइन बैच बनाया जा रहा है ना, इसमें आपको डेली अपना नोट्स बना करके सबमिट करना होगा। इसमें हमारे द्वारा किसी प्रकार का नोट्स आपको प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। लॉकडाउन के बाद से बहुत से जगह पे ऑनलाइन क्लासेस शुरू हुई है और ऑनलाइन क्लासेस को जनरली कोई भी स्टूडेंट सीरियसली नहीं लेते। क्यों नहीं लेते? क्योंकि उस ऑनलाइन क्लासेस में उनको पका पुकाया वीडियो मिल जाता है और पका पुकाया आपके कोचिंग सेंटर की तरफ से उन्हें नोट्स भी दे दिया जाता है। तो स्टूडेंट के पास काम करने के लिए, घर में वर्क करने के लिए, अपना सेल्फ नोट्स बनाने के लिए ये आलसीपना करते हैं, ठीक है। अपने हाथ से कॉपी में लिखा गया जो नोट्स है ना, वो बहुत लंबे समय तक याद रहता है। और अगर देखिए ऑनलाइन लेक्चर्स को आप सीरियसली ले करके यहां पर आपका ऑनलाइन असाइनमेंट का सेक्शन बनाया गया है। डेली बेसिस पे जो भी लेक्चर्स होंगे उसको आप अपने कॉपी में नोट डाउन करके आप सबमिट करेंगे। कहां सबमिट करना है, कैसे सबमिट करना है, एक मई को जो एक लेक्चर, सबसे पहले आपको एक पूरा डिटेल लेक्चर आएगा कि क्लासेस में कहां पर आपको नोट्स सबमिट करना है, किस प्रकार से नोट्स बनाना है, कौन सी कॉपी में बनाना है, वो सारा जो है एक मई के एक पहले वीडियो में आएगा आपका। और डेली नोट्स बनाना है, यहां पे आलसीपना नहीं करना है। अगर आप ऑनलाइन बैच को ज्वाइन कर रहे हैं और कुछ उम्मीद लेकर के आए हैं कि मेरे से कुछ पा सके, तो जो बोल रहा हूं वैसे कीजिएगा, वरना मार्केट में अच्छे अच्छे पब्लिकेशन की काफी मोटी मोटी पुस्तकें पड़ी हुई है। अगर उन पुस्तकों को पढ़ करके आप अगर अपना कवर कर सकते हैं तो आपको ऑनलाइन बैच ज्वाइन करने की जरूरत नहीं थी। और अगर आप ऑनलाइन बैच ज्वाइन कर रहे हैं तो अपना खुद का सेल्फ नोट्स बनाइएगा। थ्योरी के लिए ग्रंथ एकेडमी की पुस्तकें पड़ी हुई है, छत्तीसगढ़ बृहद संदर्भ पड़ा हुआ है, बहुत से प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट के अच्छे मोटे मोटे बुक पड़े हुए हैं। अगर आपको पढ़ना है तो आप उन बुक पुस्तकों से पढ़ सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन बैच को आकर के अगर आप आप एकदम सीरियसली अगर ज्वाइन कर रहे हैं तो यहां पर आपको अपना सेल्फ नोट्स बनाना पड़ेगा। अगर किसी चीजों को आप कहीं पे नोट डाउन करके रखेंगे ना, तो एग्जाम के टाइम पे आपके दिमाग में अपने ही कॉपी का पन्ना पलटता है कि मैंने कॉपी के कौन से कोने में क्या चीज लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये ऑनलाइन क्लास को सीरियसली बनाने के लिए यहां पर जो है आपका नोट सबमिट, वरना बोर्ड पे जो भी चीज लिखी हुई है उसको पीडीएफ बनाकर शेयर करना शेयर करना दो मिनट से ज्यादा काम नहीं है, लेकिन मैं वो चीज नहीं करवाऊंगा, मैं पहले से ही बता दे रहा हूं। कोई रिक्वेस्ट नहीं करेगा कि ये जो डिजिटल बोर्ड में जो भी क्लासेस हुई है उसका पीडीएफ शेयर कर दे करके, ठीक है। किसी प्रकार की कोई भी नोट शेयर नहीं होगा। डेली आपको नोट्स बनाना है, नोट्स आपको सबमिट करना है, यहां हमारे द्वारा चेक किया जाएगा। अगर आपकी नोट्स में गड़बड़ी होगी तो आपको पॉइंट आउट करके बताया जाएगा कि यहां पे आप करेक्ट कीजिए करके, ठीक है। और जिनके में कोई करेक्शन नहीं रहेगा उनका नोट्स ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा, जिसके में करेक्शन रहेगा उनका नोट्स रिजेक्ट हो जाता है, ठीक है। रीसबमिशन का ऑप्शन मिलता है उनको, ठीक।
फैसिलिटी ऑफलाइन डाउनलोड, देखिए अब कुछ ऐसे है जैसे मैंने बताया दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र के जो आपके स्टूडेंट है वहां पे नेटवर्क क्या है, अटक अटक के वीडियोस चलते हैं, तो इसलिए जो है यहां पर आपके ऑफलाइन डाउनलोड की फैसिलिटी भी रखी गई है। स्टूडेंट मोबाइल ऐप में किसी भी लेक्चर्स को ऑफलाइन डाउनलोड करके मोबाइल ऐप में सेव रख सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, जो लेक्चर्स है मोबाइल ऐप में सेव सेव होगा, ना कि आपके इंटरनल स्टोरेज में, ठीक है। ऑफलाइन डाउनलोड कर लीजिए और जब भी आप फ्री होंगे उस लेक्चर्स को देख लीजिए, ठीक है। ऑफलाइन डाउनलोड की फैसिलिटी होगी। स्पीड कंट्रोल की, किसी को लग रहा है कि मेरा पढ़ाने का स्पीड काफी ज्यादा है तो वो लेक्चर्स को स्लो कर सकते हैं, और किसी को लग रहा है कि मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूं तो वो फास्ट कर सकते हैं। जैसे कि यूट्यूब के वीडियोस होते हैं, फास्ट कर सकते हैं वीडियो को आप स्लो कर सकते हैं। तो ऑफलाइन डाउनलोड करके भी आप जितने बार चाहे उतने बार आप वीडियो को एक्सेस कर सकते हैं और स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। ये सारा फैसिलिटी आपको इस ऑनलाइन क्लासेस में मिलेगा, ठीक है। लेकिन ध्यान ध्यान रखिएगा, ऑफलाइन जो डाउनलोड है ना, ये केवल उन्हीं लोग कीजिएगा जहां पर नेटवर्क का इशू होता है, वरना ऑफलाइन ऑफलाइन डाउनलोड करके अपना मोबाइल का केवल स्टोरेज बढ़ाते चले जाएंगे, लेक्चर्स पे ध्यान नहीं रहेगा। इस साल के स्टूडेंट ने क्या गलती किया था, इतना समय मिला था बच्चों को, चार महीने में कोर्स कंप्लीट कराने के बाद भी उनको पांच से छह महीने का एक्स्ट्रा समय मिला था। उसके बावजूद भी उनकी बदमाशी ये थी कि उन्होंने पूरा कोर्स को छोड़ दिए थे कुछ स्टूडेंट ने, और लास्ट के एक महीने में, चार महीने के कोर्स को लास्ट के एक महीने में कवर करने की कोशिश कर रहे थे। क्योंकि जब हमारे पास समय ज्यादा रहता है ना तो हम आलसीपना कर देते हैं, और जब किसी का एकदम एंड डेट जहां पे डेडलाइन रहता है उसके पास हमें, उसके आसपास हम मेहनत करना शुरू करते हैं। देखिए ये जो अभी मैं मैंने हमारा जो ऑनलाइन बैच का जो समय है ना, ये इसी मई महीने के आसपास से ही हम, हम हमारा जो है ऑनलाइन बैच शुरू करते हैं। इसका कारण भी रहता है क्योंकि इस टाइम ड्यूरेशन में कोई फेस्टिवल नहीं रहता, वरना आसपास शोर गलाबा शोर शराबा हो जाता है, कभी नवरात्रि आ जाता है, कभी गणेश पक्ष आ जाता है, कोई त्योहार आ जाता है, तो माइक्स बजते हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, तो उसके माइक्स के कारण डिस्टर्बेंस होते हैं। और इस टाइम ड्यूरेशन में जनरली अभी कोई एग्जाम भी नहीं रहते, तो एकदम खाली टाइम रहता है अच्छे से चीजों को पढ़ने और समझने का। इसीलिए जो है बहुत समय है आप लोगों के पास। सीजीपीएससी प्री 2000 जो आपका 2024 में जो कंडक्ट होने वाला है उसको टारगेट करते हुए हम चल रहे हैं। चार महीने में आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, बहुत समय है, और कोर्स के लेक्चर्स को बार बार देखने के लिए भी आपके पास समय रहेगा। लेकिन जिस रोज लेक्चर्स आ रहा है उसी रोज देख करके अपने इस कोर्स को अपने उस क्लास को कंप्लीट कीजिएगा और नोट्स को अप टू डेट कीजिएगा। वरना ये सोचेंगे कि आज नहीं करता हूं, कल नहीं करता हूं, सप्ताह भर का एक साथ करूंगा, तो उस चक्कर में पूरी की पूरी क्लासेस आपकी रह जाएगी और लास्ट में फिर आपके पास समय भी नहीं बचेगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक कवर होंगे। सबसे पहले छत्तीसगढ़ जिला दर्शन, 33 जिलों पर आधारित। छत्तीसगढ़ में वर्तमान में हमारे 33 जिले हैं। इन 33 जिलों का हम हर एक जिले का मैप बनाकर कवर करेंगे, ठीक है। मैप बना करके जितने भी आपके छत्तीसगढ़ के 33 जिले हैं, हर एक जिले का मैप बना करके उसके स्थानों के लोकेशन को ट्रेस करते हुए कहां कहां से कौन कौन सी सड़क होकर के गुजर रही है, कौन से फेमस मंदिर है, कहां कहां पे कौन कौन सा फेमस पुरातात्विक स्थल है, क्या क्या, मतलब एक जिले की जितने भी महत्वपूर्ण स्थल है उसे हम कवर करते हुए चलेंगे।
मैप बनाकर कवर करेंगे, ठीक है। और ये लेक्चर काफी इंपॉर्टेंट है छत्तीसगढ़ जिला दर्शन वाला, क्योंकि अगर आपको छत्तीसगढ़ के 33 जिलों का अगर मैप अगर आपका कवर हो गया अच्छे से, तो उसके आधार पर आपको छत्तीसगढ़ का भौगोलिक अध्ययन भी अच्छे समझ में आएगा, उसी के आधार पर छत्तीसगढ़ की जनजाति समझ में आएगी, उसी के आधार पर छत्तीसगढ़ की लोक कला, संस्कृति, इतिहास सब समझ में आएगा। क्योंकि अगर जब तक आपको छत्तीसगढ़ का कोई लोकेशन कहां पर है यही नहीं पता, तब तक बाकी चीजें आपको समझ में नहीं आने वाली। <coughs> सॉरी, ठीक है। तो ये जो आपका छत्तीसगढ़ जिला दर्शन वाला टॉपिक है, ये, ये लगभग 15-16 दिन के आसपास, 15-16 दिन लगता है इसको कंप्लीट कराने के लिए, पर डे दो, दो लेक्चर के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ का भौगोलिक अध्ययन। यहां पर हम छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक स्थलाकृति, नदी, जलप्रपात, सिंचाई परियोजना, जलवायु, मिट्टी, खनिज, वन, उद्योग, ऊर्जा, छत्तीसगढ़ का जितना भी भौगोलिक अध्ययन वाले टॉपिक है वो सारा हमारा जो है इसमें कवर होगा, ठीक है। ये देखिए यहां पे आपको दिखने के लिए बहुत कम टॉपिक लग रहा है, लेकिन हर एक टॉपिक को कवर कराने के लिए 2 से 3 दिन का समय लग जाता है, ठीक है। ये लेक्चर्स भी कम से कम आपका 15 से 20 दिन ये लेक्चर्स भी चलेगा, काफी लंबा लेक्चर चलता है आपके छत्तीसगढ़ का भौगोलिक अध्ययन वाला। और ये भौगोलिक अध्ययन तभी अच्छे समझ में आएगा जब आपका छत्तीसगढ़ का जिला दर्शन कंप्लीट होगा, 33 जिलों का मैप आधारित, ठीक। उसके बाद अगला है आपका छत्तीसगढ़ की जनजाति। छत्तीसगढ़ में कौन कौन सी जनजातियां निवास करती है, कहां कहां निवास करती है, उनकी बोली क्या है, उनकी भाषा क्या है, उनकी लोक कला संस्कृति क्या है, कौन से तीज त्योहार पर्व मनाते हैं, ठीक है, कितनी प्रकार की जनजातियां छत्तीसगढ़ में निवास करती है, कितने प्रतिशत में निवास करती है, उनमें होने वाली आपकी विवाह पद्धतियां, बहुत सारा टॉपिक है। छत्तीसगढ़ जनजाति अपने आप में एक बड़ा टॉपिक है और हर, और किसी ना और आपके हर एक एग्जाम में इससे एक ना एक क्वेश्चन बनता है। जनजाति काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे इस छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन वाले सिलेबस में, ठीक है। उसके बाद अगला है आपका छत्तीसगढ़ लोक कला एवं संस्कृति, जिसके अंतर्गत हमारे छत्तीसगढ़ अंचल में मनाए जाने वाले तीज त्योहार, व्यंजन, आभूषण, लोकगीत, लोक नृत्य, वाद्य यंत्र, ये सभी को हम छत्तीसगढ़ लोक कला और संस्कृति वाले टॉपिक में कवर करेंगे। अपने आप में ये भी काफी एक सेपरेट इंपॉर्टेंट है। ये छोटे छोटे ये जो आपके टॉपिक है, जैसे कि आभूषण हो गया, लोकगीत, वाद्य यंत्र हो गया, व्यंजन हो गया, इससे भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन सा पर्व किस तिथि में मनाया जाता है हिंदू हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। उसके बाद छत, आपका छत्तीसगढ़ का इतिहास, ये अपने आप में सेपरेट बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत लंबा समय, कम से कम एक से डेढ़ महीने का समय ले लेता है ये। प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास, मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास, आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास, जिसके अंतर्गत हम छत्तीसगढ़ के कुछ आपके प्रमुख पुरातात्विक स्थलों को कवर करेंगे, छत्तीसगढ़ के राजवंश, छत्तीसगढ़ में मराठाकालीन शासन, छत्तीसगढ़ में अंग्रेजों का शासनकाल, छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय आंदोलन, छत्तीसगढ़ जो आपका उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ उस समय छत्तीसगढ़ की स्थिति, छत्तीसगढ़ में हुए आपके जनजातीय आंदोलन, छत्तीसगढ़ में हुए आपके किसान आंदोलन। तो ये बहुत बड़ा टॉपिक है आपके छत्तीसगढ़ का इतिहास।
ठीक है, छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास। उसके बाद अगला टॉपिक आता है ग्राम पंचायत नगरीय निकाय। ग्राम पंचायत नगरीय निकाय ये भी आपका अच्छा लंबा समय लेता है। ग्राम पंचायत नगरीय निकाय से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इससे बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, कथन आधारित प्रश्न आते हैं। ठीक है, एक साल के एग्जाम में I think 2017 में, 17 या 16 में 20 से 25 क्वेश्चन ग्राम पंचायत से ही पूछ दिया था। उसके अगले साल नगरीय निकाय से ही बीस, बीस पच्चीस क्वेश्चन पूछ दिया था। और आज के डेट में भी एग्जाम जो होते हैं उसमें से 2 3 5 क्वेश्चन जो है आपको ग्राम पंचायत नगरीय निकाय से देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, ये अपने आप में बड़ा टॉपिक है। उसके बाद छत्तीसगढ़ की प्रमुख नवीनतम योजना है। अभी जो गवर्नमेंट, जब से भूपेश बघेल जी की सरकार बनी है तब से उनके द्वारा जितनी भी नवीन योजनाएं लागू की गई है उसे हम कवर करेंगे इस टॉपिक में। जैसे कि आपके जो स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल, ठीक, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, राजीव गांधी भूमिहीन किसान न्याय योजना, ठीक है, उसके अलावा जो आपका मुख्यमंत्री मितान योजना, ये जितनी भी आपकी नवीनतम योजनाएं हैं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जो फ्लैगशिप योजना है जितनी सारी चलाई जा रही है, जैसे कि डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना, दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक, ये जितनी भी नवीनतम योजनाएं हैं उस पर फोकस करेंगे। यहां पर हम नवीनतम योजनाओं को कवर करेंगे। यहां देखिए, यहां पर जो आपका यूट्यूब चैनल है वहां पर छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के वीडियो आएंगे और इस 2022-23 की वीडियो में जो आपका चैप्टर नंबर 15 और चैप्टर नंबर 16 है, ठीक है, 15 और 16 अध्याय है, उसमें जो पुरानी योजनाएं चली आ रही है, जैसे कि इंदिरा गांधी वृद्धावस्था पेंशन योजना, मुख्यमंत्री पेंशन योजना, ठीक है, नोनी सुरक्षा योजना, मुख्यमंत्री कन्यादान विवाह योजना, ये जितनी भी पुरानी योजनाएं हैं उसे हम आर्थिक सर्वेक्षण की वीडियो में कवर करेंगे। यूट्यूब पर आर्थिक सर्वेक्षण और करंट अफेयर के वीडियो आएंगे जो सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है, उसे हम इस सामान्य अध्ययन के बैच में कवर नहीं करेंगे। वही वही चीजों को बार बार पढ़ने से कोई मतलब नहीं, ठीक है। आर्थिक सर्वेक्षण के वीडियो यूट्यूब पर सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। आर्थिक सर्वेक्षण और छत्तीसगढ़ करंट अफेयर, ये दोनों को आपको यूट्यूब से कवर करना है, ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण और करंट अफेयर को। यहां पर जो गवर्नमेंट की जो पुरानी योजनाएं चल रही है उसे कवर करेंगे और इसमें हम गवर्नमेंट की नई योजनाओं को कवर करेंगे। जितनी भी अभी आपको योजनाएं बताई, और भी बहुत सारी योजनाएं हैं, गोधन न्याय योजना हो गया, राजीव गांधी किसान न्याय योजना हो गया, मुख्य आपका मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री मितान योजना हो गया, ठीक, राजीव मितान क्लब हो गए, ये सभी नवीन योजनाओं को पढ़ेंगे। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल हो गया, ठीक, अभी मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना, अभी एक नया नया योजना शुरू किया जा रहा है। तो जितनी भी नवीनतम योजना है उसे हम यहां पर कवर करेंगे। और लास्ट में आता है आपका छत्तीसगढ़ विविध। छत्तीसगढ़ विविध के अंतर्गत हम छत्तीसगढ़ में जैसे आपका शिक्षा हो गया, जितनी बच, बचे हुए टॉपिक है, छत्तीसगढ़ में शिक्षा हो गया, छत्तीसगढ़ में प्रशासन हो गया, छत्तीसगढ़ में साहित्य एवं साहित्यकार हो गए, ठीक, तो जितने भी टॉपिक बचेंगे उसे हम लास्ट में छत्तीसगढ़ के विविध वाले टॉपिक में कवर करेंगे। तो इतना सारा टॉपिक आपको कवर होगा। यहां पे तो दिखने के लिए केवल आपको आठ मेजर टॉपिक दिख रहे हैं, लेकिन इन आठ मेजर टॉपिक के अंतर्गत बहुत सारे छोटे छोटे टॉपिक है। जैसे कि छत्तीसगढ़ भौगोलिक अध्ययन, ये मेजर टॉपिक है, इसके अंतर्गत हमें प्राकृतिक पढ़ना पड़ेगा, उसका स्थलाकृति बनावट देखना पड़ेगा। नदी के अंतर्गत हम नदी प्रवाह तंत्र पढ़ते हैं, जैसे महानदी प्रवाह तंत्र, गोदावरी नदी प्रवाह तंत्र, ठीक है, आपका नर्मदा नदी प्रवाह तंत्र, शिवनाथ महानदी आपका दोआब क्षेत्र, ऊपर तरफ जो है आपका रिहंद नदी और आपका हसदेव नदी, ये जितनी भी बड़ी नदी और उनका प्रवाह तंत्र है उन सभी को हम कवर करेंगे। सोनगंगा प्रवाह तंत्र को कवर करेंगे। हर एक प्रवाह तंत्र अपने आप में पूरा एक दिन का लेक्चर होता है, ठीक। वैसे ही छत्तीसगढ़ में जलप्रपात, छत्तीसगढ़ के पूरे तैंतीस जिलों में कौन कौन से जलप्रपात कहां कहां पर स्थित है, उससे क्वेश्चन आता है। छत्तीसगढ़ की बड़ी सिंचाई योजना है, उससे प्रश्न आते हैं। छत्तीसगढ़ की जलवायु पूरे एक दिन का लेक्चर है। छत्तीसगढ़ में मिट्टियों का क्लासिफिकेशन एक ना एक क्वेश्चन देखने मिलता है। छत्तीसगढ़ में खनिज संसाधन, कोयला हो गया, लौह अयस्क हो गया, कोरंडम हो गया, बाक्साइड हो गया, डोलोमाइट हो गया, चूना पत्थर हो गया, उसका पूरा वितरण पूरा छत्तीसगढ़ में देखना है। उसका छत्तीसगढ़ में वन संसाधन, आरक्षित वन, संरक्षित वन, अवर्गीकृत वन, छत्तीसगढ़ में अभ्यारण्य, छत्तीसगढ़ में बायोस्फीयर रिजर्व, ये सारा टॉपिक कवर होता है। उद्योग हो गया, ऊर्जा हो गया। दिखने के लिए आपको केवल मेजर आठ टॉपिक दिख रहे हैं, लेकिन हर एक के अंदर अपने अपने में इंडिविजुअल सब टॉपिक है जो अपने आप में एक बहुत बड़े लेक्चर है। छत्तीसगढ़ की जनजाति पढ़ेंगे तो छत्तीसगढ़ में कुल कितनी प्रकार की जनजाति निवास करती है, उनका एक बैकग्राउंड इतिहास लेते हुए चलेंगे। हर और कौन सी प्रमुख जनजाति है जो कि केंद्र सरकार द्वारा विशेष रूप से पिछड़ी हुई जनजातियों में शामिल है, राज्य शासन द्वारा विशेष रूप से पिछड़ी हुई जनजाति कौन कौन सी है, जनजातियों में कौन कौन से टोटमवाद है, कौन कौन से जो है निषेध है, जनजातियों में किस प्रकार की विवाह पद्धतियां हैं, कौन कौन से त्योहार कौन कौन सी जनजातियां मनाती है, कौन से गीत गाते हैं, ये सारा चीज हम कवर करने वाले हैं। छत्तीसगढ़ लोक कला संस्कृति, तीज त्योहार पर्व, कौन से हिंदी कैलेंडर के हिसाब से कौन सा तीज त्योहार कब मनाया जाता है, उस तीज त्योहार में कौन सा पकवान मनाया जाता है, किस देवी देवता की पूजा की जाती है, ये सब कवर करने वाले हैं। आभूषण, लोकगीत, लोक नृत्य, वाद्य यंत्र, ये हो गया। छत्तीसगढ़ के इतिहास के बारे में बता चुका हूं, ठीक है, प्राचीन, मध्य, आधुनिक, जिसके अंतर्गत हम पुरातात्विक स्थल हो गया, राजवंश हो गया, आपके मराठाकालीन शासन हो गया, अंग्रेजों का शासन, राष्ट्रीय आंदोलन, आजादी के बाद छत्तीसगढ़, किसान आंदोलन, जनजातीय आंदोलन, सब कवर होगा। और नवीनतम योजना और छत्तीसगढ़ विविध, तो ये सारा टॉपिक आपका कवर होने वाला है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपके लेक्चर से रिलेटेड। अब कुछ क्वेश्चन आपके स्टूडेंट्स के रहते हैं जिसको मैं पहले से ही आप लोगों को बता देता हूं, बाद में आप लोगों को में किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पहला चीज तो ये क्लासेस जो है रिकॉर्डेड रहेगी। रीजन क्या है, दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले आपके स्टूडेंट, दूसरा ड्यूटी पे जाने वाले आपके बहुत से स्टूडेंट जो ऑलरेडी जॉब में है, तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, नेटवर्क इशू ना हो और क्लासेस ज्यादा लंबे और लेंदी ना हो, कम कम समय में बहुत से टॉपिक हमको कवर कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा चीज, जो लेक्चर्स रहेगा वो जीरो से एडवांस लेवल पे रहेगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कराते हैं जो ऑलरेडी दो दो साल तीन तीन साल से तैयारी करते आ रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि बहुत से लेक्चर्स आपको उबाऊ लगे, लेकिन हमें सभी स्टूडेंट को लेते हुए चलना है, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कराएंगे सभी को हमको लेते हुए चलना पड़ता है।
तो हमको एकदम बेसिक से शुरू करना पड़ता है, जीरो लेवल से लेकर के हमको एडवांस पे जाना है। तो कोई भी ये नहीं बोलेगा कि सर ये बहुत ईजी चल रहा है या बहुत ये चल रहा है। को, कोई टॉपिक किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट के लिए ईजी हो सकता है, लेकिन वही किसी एक नए स्टूडेंट के लिए वही टॉपिक बहुत नया होगा। अभी जो ऑलरेडी दो साल तीन साल तैयारी कर रहे हैं उसे छत्तीसगढ़ के सभी जिलों के नाम, उसके बहुत से तहसीलों के नाम याद हो गए होंगे, लेकिन वही अगर कोई एक नया स्टूडेंट है उसे छत्तीसगढ़ के सभी नए तहसीलों के नाम, नए स्थानों के नाम उसे उटपटांग लगते हैं। तो सभी को लेते हुए चलना, तो जीरो से लेकर एडवांस पूरे हमारे कोर्स चलेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हुए चलेंगे, जो भी लेक्चर्स आएंगे उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन बने हैं उस पर्टिकुलर टॉपिक से, ठीक है, वो मैं आपको टॉपिक के दौरान ऐसे अलग से नहीं बताऊंगा, टॉपिक के दौरान ही बताऊंगा कि ये पर्टिकुलर टॉपिक से ये ये क्वेश्चन आया है और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया और कैसे क्वेश्चन को घुमा करके पूछा गया है। और अगर पर्टिकुलर किसी लेक्चर में अगर आपको डाउट होता है तो हमारे मोबाइल ऐप में चैट का ऑप्शन रहता है नीचे तरफ, ठीक है, चैट का ऑप्शन रहता है, उस चैट में आप एक मैसेज कर दीजिएगा, मैसेज में लेक्चर नंबर डाल करके आप अपना डाउट पूछेंगे और थोड़ा सा वेट करना है। ऐसा नहीं कि तुरंत आप जाके जाकर के चैट में मैसेज कर दिए और आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा, थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा, हो सकता है रिप्लाई आने में दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, पांच घंटा भी लग सकता है, ठीक है, क्योंकि क्या होता है ना कि इतने सारे स्टूडेंट रहते हैं, आपके आपके नोट्स भी चेक करने हैं, लेक्चर्स का भी आपको रिकॉर्डिंग भी ध्यान देना है, तो हो सकता है रिप्लाई आने में टाइम लग जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कभी से स्किप हो जाता है तो आप दोबारा एक बार चैट में मैसेज कर दीजिएगा, ठीक। तो ये आप यहां पे मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine one zero nine three four zero four eight zero. अगर कोई आपके क्लास से रिलेटेड अगर कोई इशू होता है, लेक्चर्स नहीं हो पा रहा है या किसी प्रकार का कोई आपका इंटरप्शन हो रहा है या ऑफलाइन डाउनलोडिंग में आपका प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर nine one zero nine three four zero four eight zero इसमें एक आप मैसेज कर दीजिएगा, आपका जो भी मोबाइल ऐप से रिलेटेड इशू होगा आपका तुरंत रिजॉल्व कर दिया जाएगा, ठीक। तीसरा चीज, कोई भी जो आपका स्टूडेंट है वो एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स कंप्लीट कराने की डिमांड नहीं करेगा। जैसे कि अभी एक हवा उड़ा हुआ है कि आगामी समय में एडीओ का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। अब मान लीजिए हम जो है एक मई से क्लास शुरू कर रहे हैं और एक मई के बाद मान लीजिए एक जून को कोई एक पर्टिकुलर एग्जाम होने वाला है, तो कोई मैसेज करके ये नहीं बोलेगा कि सर हमारा एक जून को एग्जाम है और एक अप्रैल से एक मई से क्लास शुरू हुआ है और हमको जो है एक महीने के अंदर हमारा कोर्स कंप्लीट करा दीजिए, या आप जो है ग्राम पंचायत नगरीय निकाय वाला टॉपिक को पहले कवर करा दीजिए क्योंकि हम हमारा जो है एग्जाम एक जून को है। तो ऐसे कोई उटपटांग डिमांड नहीं करेगा, ठीक है। सर हमको ग्राम पंचायत वाले टॉपिक में दिक्कत होता है, एक जून को हमारा क्लास है, सबसे पहले आप जो है भौगोलिक अध्ययन को हटा दीजिए, छत्तीसगढ़ के इतिहास को हटा दीजिए, सबसे पहले आप ग्राम पंचायत नगरीय निकाय को कंप्लीट कराइए। तो ऐसे डिमांड नहीं करेंगे।
जिस सीक्वेंस में यहां पे लिखा हुआ है उसी सीक्वेंस में ही आपके क्लासेस चलेंगे। कोई पर्टिकुलर ऑन स्टूडेंट डिमांड पे हम लेक्चर्स नहीं चलाते, ठीक है। तो कोई भी जो है, देखिए चार महीने का समय बोला गया तो चार महीने में ही कोर्स कंप्लीट होगा। पर्टिकुलर किसी एक एग्जाम को, अगर कोई आपका एग्जाम आता है तो उसको हम टारगेट करते हुए बैच को फास्ट नहीं करेंगे। जितना समय लगता है सफिशिएंट समय में हम कोर्स कंप्लीट कराएंगे। हमारे लिए मेन टारगेट है आपका अगले साल होने वाला सीजीपीएससी प्री एग्जाम। उतना लंबा लेक्चर नहीं चलेगा। मई से आपका शुरू होकर के जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है, एक मई से शुरू होगा तो मई पूरा, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त महीने के आखिरी तक आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तीसरा चीज, स्क्रीनशॉट लेने का कोशिश मत कीजिएगा। क्या होता है, कई बार ऑनलाइन लेक्चर्स के दौरान बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने का कोशिश करते हैं। जो ऑनलाइन लेक्चर्स चल रहे हैं उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे या स्क्रीनशॉट लेने का ट्राई करेंगे, तो ये गलती मत कीजिएगा। अगर आप ऐसे गलती करेंगे तो आपके मोबाइल ऐप में ऐसा वार्निंग शो हो जाएगा, वार्निंग लिखा हुआ आएगा, suspicious activity has been detected on this device, hence access to the app has been revoked. आपको मोबाइल ऐप ब्लॉक कर देगा ऑटोमेटिकली, इसमें सेटिंग है, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो जो आपका जैसे ये मोबाइल ऐप आपका ब्लॉक होगा तो वो हमारे पास रिव्यू के लिए आएगा, उसमें देखा जाएगा कि आपने किस प्रकार से टेम्पर करके रिकॉर्डिंग करने की कोशिश की है या किस प्रकार से मोबाइल ऐप को मैनिपुलेट किया है। अगर कुछ बहुत कि बहुत ज्यादा ही अगर आप होशियारी करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ट्राई करेंगे तो ये ऐप आपको परमानेंटली ब्लॉक कर देगा। और अगर मान लीजिए गलती से स्क्रीनशॉट हो जाता है या गलती से स्क्रीन स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है, तो वो स्क्रीनशॉट और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के केस में अगर आप ब्लॉक होते हैं तो, तो भी ये रिव्यू के लिए आएगा। उस केस में हट सकता है, लेकिन हटने के लिए हो सकता है कई बार पंद्रह मिनट में भी हट जाए, एक घंटा, दो घंटा या कई बार चौबीस से अड़तालीस घंटे का भी समय लग जाता है। तो ये गलती मत कीजिएगा किसी भी लेक्चर को स्क्रीनशॉट या स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट और स्क्रीन रिकॉर्डिंग से बचिएगा। तीसरा, कोई स्टूडेंट ये नहीं बोलेगा कि सर हमारा जो है पूरा वीडियो लेक्चर्स देखने के दौरान हमारा पूरा मोबाइल का डाटा खत्म हो जाता है। ऑनलाइन लेक्चर्स का मतलब ही है कि आपके मोबाइल का डाटा यूज होगा। दिन दिन भर इंस्टाग्राम के रील देख लेते हैं, दिन दिन भर यूट्यूब के शॉर्ट्स वीडियो वीडियो देख लेते हैं। तो क्या ऑनलाइन लेक्चर आए हैं अगर आप ज्वाइन करने के लिए, नाम में ही है कि Online Class है, तो जाहिर सी बात है इसमें डाटा कंज्यूम होगा। तो ये कब, कई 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 बार क्या होता है, स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि सर हमारा मोबाइल का डाटा बहुत ज्यादा जा रहा है तो लेक्चर छोटा कीजिए। तो आपके डाटा बचाने के चक्कर में हम अपने लेक्चर्स के साथ एडजस्ट नहीं करेंगे। एक घंटे के लेक्चर को दस मिनट में थोड़ा सिमटा देंगे, ठीक है। तो ऐसे उटपटांग की डिमांड मत कीजिएगा। ये ऑलरेडी स्टूडेंट ऐसे सब डिमांड करते आए हैं, वो सब चीज आपको बता रहा हूं मैं, ठीक है। तीन महीने के कोर्स को एक महीने में कंप्लीट करा दीजिए, दो महीने में कंप्लीट करा दीजिए, एग्जाम के हिसाब से कंप्लीट करा दीजिए, ऐसा सब फालतू बात नहीं करना, ठीक है।
नोट्स को जो है, नोट्स आपको किसी प्रकार का अवेलेबल नहीं होगा, डेली बेसिस पे नोट्स बनाइएगा। बहुत समय हमारे पास, ये जो चार महीने का समय है, सफिशिएंट टाइम पे हमारा कोर्स कंप्लीट भी हो जाएगा और आपको रिवीजन करने के लिए अलग से छह महीने भी मिलेगा। डेली बेसिस पे वीडियोस देखना है, दो वीडियो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर कोई आपकी ड्यूटी वाले हैं, सुबह में एक वीडियो देख लीजिए, शाम को एक वीडियो देख लीजिए। डेली मॉर्निंग में आपका सुबह आठ बजे के आसपास, आठ साढ़े आठ बजे के आसपास आपका पहला वीडियो अपलोड हो जाएगा, दूसरा वीडियो उसके एक से डेढ़ घंटे बाद अपलोड होगा, ठीक है। तो जो आपका सफिशिएंट समय है, दिन को अटेंड नहीं कर सकते तो नाइट को अटेंड कीजिए, जितने बार चाहे उतने बार आप एक वीडियो को चला करके देख सकते हैं, लेकिन वीडियो और Online Class को थोड़ा सा सीरियसली लीजिएगा और नोट्स को थोड़ा मेंटेन कीजिएगा। पहले ही बता रहा हूं, अगर आपको ऐसे ही अगर आपको नोट्स पढ़ के अगर आपसे चीजें हो जाती तो आपको Online Class की जरूरत नहीं है। मार्केट में बहुत से बुक अवेलेबल है और अगर आप Online Class ज्वाइन कर रहे हैं तो थोड़ा सा सीरियस होकर के अपने नोट्स को बनाइएगा, ठीक है। भाई किसी भी प्रकार का डाउट होगा या इस Online Class से रिलेटेड तो आपको जो व्हाट्सअप नंबर बताया गया nine one zero nine three four zero four eight zero, उससे मैसेज करके भी आप अपने कोई भी इंक्वायरी ले सकते हैं। और क्लासेस आपकी एक मई 2023 से रेगुलर शुरू हो जाएगी। क्लासेस आपकी मंडे टू सैटरडे चलेगी, संडे आपका ऑफ रहेगा, या कुछ बीच में कोई फेस्टिवल आएंगे तो उस, उस कंडीशन में आपकी क्लासेस और लेक्चर्स ऑफ रहेगी, ठीक है। चलिए।